हकीकत नगर की गलियों में जब सीवर का पानी तैर रहा है तब लोग याद कर रहे हैं 1978 में जब बाढ़ आई। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि इस पानी का बाढ़ से कोई ताल्लुक नहीं है प्रत्यक्ष तौर पर। लेकिन देखिए, जहां जहां पर आपकी नजर जाएगी दूर तक सिर्फ और सिर्फ आपको सीवर का पानी, यानी वो गंदा पानी जिसे हम और आप न केवल जाने से बचते हैं बल्कि देखने से भी बचते हैं। लेकिन यही वजह है कि जब बैकफ्लो हुआ सीवर का, तब यहां पर जो तमाम घर हैं, 500 से ज्यादा घरों में जो सीवर का पानी है वो भर गया है और इलाके के लोगों ने पूरी तरह से अपने घरों को खाली कर दिया है। लोग यहां से जा चुके हैं और सिर्फ और सिर्फ उनकी मांग यही है कि कम से कम यहां पर पंप लगाया जाए और जल्दी से जल्दी वो अपने घरों में दाखिल हो सकें। लेकिन ये पहला वाकया नहीं है और आपको देखिए कि आपको लहरें बताएंगी, यानी कि जो पानी का लेवल है पहले कहां तक था और अब ये जब घटकर यमुना के पानी जैसे जैसे घट रहा है, यह पानी भी घट रहा है और साफ तौर पर आपको दिखाई देगा कि जो घर हैं वो पूरी तरह से बंद हो चुके हैं। तो ये हालत है आउट्रम लेन के करीब हकीकत नगर की, बहुत स्याह हकीकत जिसमें साफ दिखाती है कि जो रेसिडेंट्स हैं वह हर साल आए हुए हैं। दुबई से एक शख्स चलकर आए, इन्हें जब पता लगा कि किस तरह से इनके घरों में पानी भर रहा है, सीधे दुबई से फ्लाइट पकड़ी, यहां पर आए और अपने जो बुजुर्ग हैं उनको घरों से दूर किया ताकि वह फंस न सकें। शुभ नाम बताइए और ये बताइए कि क्या हर साल आप मानसून में दुबई से यहां लैंड करते हैं?
यहाँ पे हर साल का यही नाटक है, कुछ चेंज नहीं हुआ। इस बार ज्यादा बुरी हालत हो गई क्योंकि इन्होंने लाइंस में गड़बड़ करी है। मेरे सीनियर सिटीजन फादर है, यहाँ पे रहते हैं। आसपास के लोगों ने पूरी मदद करी है उनको इवैक्यूएट करने में, लेकिन प्रशासन को मैंने वहां से बैठ के कंटिन्यूसली हेल्पलाइन पे डाले है, ट्विटर पे डाला है, टैग किया है आम आदमी पार्टी को, बीजेपी, हर प्रशासन को मैंने टैग किया है, मेयर को भी किया है, मिस ओबरॉय को भी, पर उसकी कोई सुनवाई नहीं है। हार के मुझे आज आना पड़ा है सब कुछ छोड़ छाड़ के यहाँ पे, क्योंकि बाकी कोई हल कुछ दिख नहीं रहा है, क्योंकि किस पे डिपेंडेंट रहे किस पे नहीं रहे, अल्टीमेटली फैमिली को खुद ही टेक केयर करना पड़ता है।
घरों में चोरी हो रही?
घरों में चोरी हो रही है। पूरे घर का जितने भी ग्राउंड फ्लोर है, पूरे घर के हकीकत नगर में तीन सौ चौरासी मकान है। चार हजार यहाँ लोग सड़कों में रह रहे हैं, पता नहीं कहाँ रह रहे हैं, कुछ नहीं पता। अभी यहाँ कोई वापसी भी नहीं आया। इतना है कि जितने भी एक ही घर के अंदर बीस और पच्चीस लाख रुपए का नुकसान है, जो फर्नीचर हमें हमें इंटीमेशन नहीं दिया गया। अगर हम
तो आप आप लोग तो कह रहे हैं कि हर साल ऐसा ही होता है, तो क्या हर साल पच्चीस लाख का नुकसान होता है या क्या क्या जब मानसून आता है तो क्या करते हैं?
Exactly it depends upon monsoon only. जब मानसून होता है वहां पर यूजुअली आप चेक करेंगे तो यहाँ यहाँ तक पानी होता है। इस वजह से जब भी मानसून स्टार्ट होता है तो हमारे यहाँ पानी ऐसी लेवल बढ़ जाता है। मानसून से पहले हम लोग प्रिकॉशंस लेने की कोशिश करते हैं, हम प्रशासन के पास जाते हैं, हम रिक्वेस्ट करते हैं उनसे कि आप प्लीज हमारे यहाँ पर आओ, हमारी ड्रेनेज क्लीन करवा दो, कुछ भी हेल्प आउट करवा दो, क्योंकि हमारे यहाँ वर्स्ट सिचुएशन हो जाती है। जैसे।
अभी इस बार उम्मीद थी या आशंका थी कि इतना ज्यादा पानी भर जाएगा आप लोगों का?
नहीं सर, इतना पानी शंका थी नहीं है। नाला एकदम से ही बैक मारा है, सब फटाफट भागे हैं, क्या करें।
वजह क्या है? आपको क्या लगता है कि नाला जो क्यों बैक मार?
लाइन जो लाइन है, सीवर की लाइनें हैं जो गलत डली हुई हैं सारी।
जो ये लाइन है की प्रॉब्लम आ रही है, मुखर्जी नगर का एरिया है, इतना बड़ा एरिया, उसकी लाइन हमारी लाइन में जोड़ दी है। मॉडल टाउन से जो पानी आ रहा है, हर्षल लाइन से ओटरन के जो भी पानी आ रहा है वो हकीकत नगर से होते हुए नाले में जा रहा है। वो जितना भी पानी है बैक हमारी कॉलोनी सफर कर रही है और कोई कॉलोनी सफर नहीं कर रही।
ठीक है, देखिए ये बहुत बड़ी समस्या है। आपको बताऊं कि जो दिल्ली का ड्रेनेज सिस्टम है वो 50 साल से भी ज्यादा का पुराना है, इवन ये कहें कि 100 साल पुराना। अंग्रेजों के जमाने में ये सीवरेज सिस्टम बनाया गया था, तब से लेकर के 2041 का मास्टर प्लान बन चुका है, 2021 का मास्टर प्लान बन चुका है। बावजूद इसके पानी कैसे निकले, चाहे वो फ्लड का पानी हो, वह कैसे निकले घरों के बाहर और कैसे जो है वह सीवरेज सिस्टम बैकफ्लो ना करें, यानी वापस वापस ही नदी में जाने के बजाय या फिर दूर जाने के बजाय वह वापस घरों में न जाए, इसके लिए कोई प्लान नहीं है। और अगर ऐसा प्लान है तो इवैक्यूएशन के प्लान का क्या स्थिति है वह हकीकत नगर इलाके में आप साफ तौर पर देख सकते हैं। लेकिन सवाल यही है कि मानसून के मानसून जब भी आता है तो मानसून के आने के पहले एजेंसियां हर बार कहती हैं कि सत्तर फीसदी नाला साफ हो गया, चाहे वो कोई भी एजेंसी हो। बावजूद इसके आपने देखा कि फ्लड के पानी का यहां पर उतना इंपैक्ट नहीं है। बावजूद इसके आखिरकार यहां के सीवरेज सिस्टम बैकफ्लो क्यों करते हैं? क्योंकि ये वो सवाल कर रहे हैं सिस्टम से कि आखिर हर बार इस तरह से क्यों होता है कि हम बैकफ्लो ही करते हैं। तो फिलहाल इतना ही। जगन के साथ मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।